ENDLINE AKLAN 2021-22 आदर्श उत्तर कक्षा छठवीं विषय गणित। सबसे पहले देखते हैं खंड अ, जो कि कक्षा छह स्तर का ही है। प्रश्न पहला का उत्तर है दो एक्स धन तीन वाई। इसी तरह से अन्य व्यंजक भी लिखा जा सकता है। प्रश्न दूसरा का उत्तर है छायांकित भाग कितना प्रतिशत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल भाग चार है, छायांकित भाग दो है। अब इसे हम भिन्न रूप में लिखेंगे तो ये हो जाएगा दो बटे चार। फिर इसे प्रतिशत में बदलने के लिए सौ प्रतिशत से गुना कर देना है, जिससे हमें प्राप्त होगा पचास प्रतिशत। इस प्रकार प्रश्न दूसरा का सही उत्तर हो जाएगा पचास प्रतिशत। फिर है प्रश्न तीसरा, घनाभ के तीन संलग्न किनारे एक बिंदु पर मिलते हैं जिसे घनाभ का शीर्ष कहते हैं। तीसरा का सही उत्तर होगा शीर्ष। इसके पश्चात प्रश्न चार है, जिसमें हमें साठ अंश का कोण प्रकार और स्केल की सहायता से बनाना था। तो इस प्रकार से कोण बनाना है। सबसे पहले आपको एक रेखाखंड खींच लेना है, फिर इसका आपको नामकरण करना है। यहाँ पे देख सकते हैं बी और सी नामकरण किया गया है। फिर आपको एक सिरा में, चाहे तो इस सिरा में चाहे तो इस सिरा में प्रकार को फिट करना है और इस प्रकार एक चाप खींच देना है। जैसे आप एक चाप खींचेंगे तो ये जो रेखाखंड आप खींचे हैं यहाँ पे एक कटान बिंदु प्राप्त होगा। इस कटान बिंदु पे प्रकार को फिर से रखना है, जितना फैलाए थे उतना ही फैला करके, और यहाँ पे रख के फिर से जो चाप काटे उस पर काटना है, जिससे हमें यहाँ पे एक बिंदु मिल जाएगा, पुराना चाप और दूसरा चाप से। फिर इस बिंदु को बी से मिला देना है और रेखाखंड खींच देना है, जिससे आपको प्राप्त होगा ए बी। इस प्रकार से आप प्रकार और स्केल की सहायता से साठ अंश का कोण बना सकते हैं। इसके बाद देखते हैं प्रश्न पांचवा, वर्गाकार आकृति की लंबाई और चौड़ाई बराबर होती है। यहाँ पे वर्गाकार बगीचे का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कहा गया था और लंबाई बताया गया था कि सत्रह मीटर है। तो चूंकि वर्गाकार बगीचे में सभी जो भुजा है उसकी लंबाई क्या होगी, बराबर होगी, यानी कि लंबाई चौड़ाई बराबर है सत्रह मीटर। और हम जानते हैं कि आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई। यहाँ पे हम वर्गाकार में भुजा गुणित भुजा भी ले सकते थे, लेकिन यहाँ पे लंबाई चौड़ाई ले लिया गया और फिर लंबाई चौड़ाई तो बराबर है सत्रह मीटर गुना सत्रह मीटर। इस प्रकार गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ नवासी वर्ग मीटर। इसके बाद प्रश्न छठवां, कथन, किसी संख्या के दुगुने में पैंतीस जोड़ा जाए तो पचासी प्राप्त होता है। तो इस प्रकार बनाना है। सबसे पहले हमें मानना है कि माना हुआ संख्या y है, फिर उस संख्या के दुगुने में पैंतीस जोड़ने से पचासी प्राप्त होता है। तो पहला चरण ये होगा, माना संख्या y है, फिर हमें संख्या का दोगुना कर देना है, जिससे ये हो जाएगा दो वाई। दूसरा चरण दो वाई में पैंतीस जोड़ने पर तो ये हो जाएगा दो वाई धन पैंतीस। इस प्रकार हमारा समीकरण होगा दो वाई धन पैंतीस बराबर पचासी। इस प्रकार छठवां प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ये वाला। नेक्स्ट प्रश्न सातवां, चूंकि हम जानते हैं कि आयत का परिमाप होता है दो गुना लंबाई धन चौड़ाई, तो हम इसी सूत्र की सहायता से यहाँ पे परिमाप ज्ञात करेंगे। यहाँ पे लंबाई दिया गया है 40 सेंटीमीटर, चौड़ाई दिया गया है 50 सेंटीमीटर। इस प्रकार ये हो जाएगा दो गुना पचास सेंटीमीटर और आंसर आ जाएगा 100 सेंटीमीटर। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आयत का परिमाप होगा 100 सेंटीमीटर। इसके बाद प्रश्न आठवां, बारंबारता सारणी बनाना था। पासे में, पासे को फेंकने पर आई संख्या के आधार पर, तो इस प्रकार कॉलम बना लेना है, तीन कॉलम। पासे में आई संख्या एक दो तीन चार पाँच छः, फिर यहाँ पे टैली चिन्ह देना है कि एक कितने बार आया है, तो तीन बार, दो पाँच बार, तीन चार बार, चार छः बार, पाँच सात बार और छः पाँच बार। फिर यहाँ पे संख्या लिखना है तीन पाँच चार छः सात पाँच। इस प्रकार से बारंबारता सारणी बना लेना है। प्रश्न नौ है जिसमें हमें चॉकलेट का परसेंटेज निकालना था कि एक सौ अस्सी चॉकलेट में से नब्बे प्रतिशत बांट लेने के पश्चात कितना चॉकलेट बचता है। तो इस प्रकार बना लेना है बांटी गई चॉकलेट तो एक सौ अस्सी का नब्बे प्रतिशत, बांटी गई चॉकलेट तो एक सौ अस्सी गुना नब्बे प्रतिशत को हम लिखेंगे नब्बे बटे सौ और फिर इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा बांटी गई चॉकलेट एक सौ पैंसठ। अब बची चॉकलेट तो एक सौ पैंसठ बांट दी गई है और टोटल हमारे पास चॉकलेट था एक सौ अस्सी। इस प्रकार इसे माइनस करने पे आ जाएगा अट्ठारह चॉकलेट। इसके बाद उत्तर दस, तो प्रश्न में दिया गया था कि आयत की लंबाई है चालीस मीटर, चौड़ाई है बीस मीटर, तो आयत का परिमाप होता है दो गुना लंबाई धन चौड़ाई, तो इसे हम लिखेंगे दो गुना चालीस धन बीस, यानी कि हो जाएगा दो गुना साठ, गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ बीस मीटर। इसलिए एक चक्कर में तय की गई दूरी एक सौ बीस मीटर, इसलिए आठ चक्कर में तय की गई दूरी हो जाएगा नौ सौ साठ मीटर। अतः आठ चक्कर में धावक कुल नौ सौ साठ मीटर दूरी तय की है। इसके पश्चात खंड ब है जो कि कक्षा चार स्तर का है। उत्तर ग्यारह देखते हैं। दस रुपये के पाँच नोट यानी कि पचास रुपये, पाँच रुपये के तीन नोट यानी कि पंद्रह रुपये, इस प्रकार कुल रुपए हो गया पैंसठ रुपये। नब्बे रुपये हो जाएंगे, ये हो जाएगा नब्बे ऋण पैंसठ यानी कि पच्चीस रुपये। इसके पश्चात प्रश्न बारह इस प्रकार से बनाना है, सैंतीस, उनचालीस, इकचालीस और तेरहवां नंबर है। ऐसी कोई भी आकृति आप बना सकते हैं जिसमें दस डिब्बे आना चाहिए इसके अंदर में। उत्तर चौदह, खेल सामग्री देख सकते हैं। तो यहाँ पे संख्या देना था कि बैडमिंटन कितने हैं, तो देख सकते हैं दो है।
ये पहिया तीन है, गेंद है चार, हॉकी स्टिक है चार और बैट बॉल है एक, बैट है एक। इसके पश्चात अंतिम खंड सा जो कि कक्षा दो स्तर का है, उत्तर पंद्रह, सबसे हल्की वस्तु छांटना था तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा माचिस। उत्तर सोलह, चित्र में कितने तिकोन है तो चार तिकोन है। अंतिम प्रश्न का उत्तर सत्रह, जबकि एक बाल्टी में आता है चार मग पानी तो तीन बाल्टी यानी कि तीन गुना चार मग पानी यानी कि बारह मग पानी।